ही स्टुडेंट वेलकम अंस अगेन बच्चीस वाले वीडियो में हम लोग एक्सरसाइज 8.3 का सेकेंड लास्ट क्वेशन कहा सकते हो आप क्वेशन नमर 11 सॉल्व करने वाले हैं जहां पर हमें दिया हुआ है कि इन लेबरेटरी दा काउंट ऑफ बैक्टिरिया इन शर्टेन एक्सपरिमेंट वाज इंक्रीजिंग एड़ डारेट ऑफ तू पाइंट फाइपरसेंट पर आवर यानि कि एक लैब है वहां पर एक एक्सपरिमेंट किया जारा बैक्टिरिया कितने जल्दी बढ़ते हैं जैसे कि अभी हम लोग का वायरस बढ़ रहा है ना कोरोना वैरस 5,6,000 यानि कि आपको यह बताना है कि अगर अभी बैक्टिरिया 5,6,000 है लगभग तो दो घंटे के बाद कितने बैक्टिरिया हो जाएंगे ठेक है अगर रेट हमारे पास कितना है 2.5 है तो टाइम हमारे पास 2 हो जाएगा अवर है कोई दिक्कत नहीं इसमें पहले आप य प्रिंसिपल का लाएगा और यह जो 2.5 है यह हमारा रेट हो जाएगा और उससे हमको क्या करना है सॉल्व कर देना है तो आई जल्दी से सॉल्व कर लेते हैं और अगला जो हमारा क्वेशन रहेगा तो उन सभी वीडियोस का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्रिप्रिप् इसी फॉर्मला में क्या करेंगे पहले तो वैल्यू को पूट करेंगे 5,6,000 ठीक है ब्रैकेट में 1 प्लस आर तो आर हमारे पास कितना है 2.5 है डिवाइड बाई में 100 और पावर में T यानि कि हमारे पास 2 हो जाएगा अब पहले तो इसको हम लोग सॉल्व कर लेते हैं 2.5 करें में 100 इतना होगा तो देखो मैं आपको रफली हाँ पर समझा देता हूं इस टाप से कभी डेसिमल को सॉल्व करने के लिए आ जाया ना तो आप क्या करो कि डेसिमल को होल नंबर में कनवर्ट करो तो अगर हम लोग इसको होल नंबर में कनवर्ट करना है 2.5 लिखना है तो हमको कहा करना पड़ेगा ten से म्ल्टि प्लै करना पड़ेगा 2.5 म्ल्टि प्लैट 10 होता है हमारा 25 हम जानते है कि कि जब हम भी करते हैं तो और यह जीरो का जीरो आजाएगा यानि जब हम लोग 2.5 और 100 को अगर डिवाइड देंगे आपस में तो हमारा 1 बाइब में 40 आएगा तो आप इसको इस तरीके सॉल्ब करो इसमें आपको ज्यादा असानी फीर होगा तो यह हमारा कितना बन गए यहां से 556000 नंबर बहुत अ से लिखा हुआ है और यह हो जाएगा 1 प्लस में 1 बाइब 40 पावर में हमारे पास आजाएगा 2 तो यहां पर से फिर हमारा वही हो जाएगा 5,6,000 ब्रैकेट में 40 का वन टेम डेबल पड़ो तो 41 सरी 41 जा 40 और यह उपरवाला एड हो जाएगा तो 41 हो जाएगा तो यह बन ज चुकि 2 है तो दो बार लिखना पड़ेगा 41 बाइ 40 यह नीचे के 2 0 से उपर के हमारे 2 0 कट हो गया 4 से इसको कट कर लेते हैं 4 1 जा 4 हो गया यहां पर हमारे पास 4 1 जा 4 हो जाएगा 5 में से 4 कट हो बचा 1 वह आगे जाकर 10 बना देगा तो 4 2 जा हो जाएगा हमारा 8 10 में से 8 क जाए बाई भाग यह निए अब तो यह कट हो गनी कट हो जाएगा लेकिन हमारा एंसर जोगा डेसीमल में आ जाएगा तो आटेव काम कर सकते हो यह तो पूरा अधिकला कर लो और उसके बाद करो फिर फिर लाश्राश्त कर लो और दो दोनों सो लगभग सेम तायम लगने म तो 4 3 ज़ाएगा हमारा 12 माइनस किया, cut हो गिया, ये 6 उतर जाएगा, 4 1 जाएगा हमारा 4 हुआ, बचा 2, ये बच गया हमारा 5 यहाँ पर, 4 6 ज़ाएगा, फिर से हमारा 24 माइनस किया, बच गया 1, बेसिमन लगाएगा, 0 बढ़ेगा, 4 2 ज़ाएगा, 8, फिर से माइनस को रहो बज गया 2, 0 बढ़ा देंगे, तो 4, 5 जो हो जाएगा 20, और यह हमारा पूरा का पूरा क्लियर हो जाएगा, तो हमारा जो answer आ रहा है numerator में, 4 सी इसको अगर हम लो कट कर रहे हैं, तो हमारा answer कितना जा रहा है, 3, 1, 6, 0, 25 आ जा रहा है न, वीडियो पाउस करके करता हूँ, यहां पर हमारा बस टाइम हैं, जल्दी से कर सकते हैं, 1, 5, 5 हो जाएगा, 1, 2, 2, 6, 1, 3, 4, 5, 20 का 0, करी हो गया हमारे पास 2, उसके बाद 4, 2, 8 हो जाएगा, 2, 10 का 0, करी हो गया 1, 4, 6, 24 और 1, 25 का 5, करी हो जाएगा हमारे पास, कहां तक हम लोगा, यहां तक गया थे न, तो यह हो जाएगा हमारा 2 करी, 4, 1 जाब 4 और 2 हो गया 6, 4, 3 जाब हमारा 12, ठीक है, यह हो जाएगा 5, यह हो गया 1, देखते रहना, हमारा 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 डिजिट है, यहां भी 3, 3, 6, और 1, 7 डिजिट हो गया, अब हम लोग 4 का टेबल पढ़ लेते हैं, 4, 5, जा 20 का 0, करी हो गया 2, 4, 2, जा 8 और 2 हो गया 10 का 0, करी हो गया मारे पास 1, 4, 6, जा 24, और 1, 25 का 5, करी हो गया 2, फिर से 24 और 2 हो जाएगा 26 का 6, करी हो गया 2, 4, 9, जा 36 और 2 हो जाएगा 38 का 8, करी हो गया मारे पास 3, 4, 2, जा 8 और 3 हो जाएगा 11 का 1, करी हो गया 1, 4, 1, जा 4, और 1 हो गया मारे पास 5, सभी को एड़ कर दो, यह हो गया 5, यह हो गया 2, यह हो गया 6, 6 और 5, 11 का 1, करी हो गया 1, वीडियो में आ रहा है, 9 और 1, 10 और 6, 16 का 6, कैरी हो गया 1 यह हो जागा 10 और 1, 11 का 1, कैरी हो गया 1 फिर से 3 और यह हो गया 5 तो एंसर हमारे कितना जा रहा है, 5, 3 1, 6, 1, 6 और यहाँ पर हमारे पास, जेखो 2, 5 है लास्ट में और हम लोग को जानते हैं कि फाइब या फाइब से ज्यादा नंबर है, जिसे 5 होगया, 6 होगया, 7 होगया, इस तरीके से नंबर आता है तो हम इसको क्या करते हैं, राउंड ओफ करके नेक्स्ट नंबर मिले जाते हैं, जिसे 16 है न तो यह 17 बन जाएगा, लेकिन अगर 5 लास्ट में हमारा जिसे यहां पर देखो 2 है पहले स्टार्टिंग में, तो अगर हमारा 5 से कम है, ठेका चाहिए 4 हो, 3 हो, 2 हो, 1 हो, कुछ भी रहता है, तो हम लोग राउंड ओफ करके इतना ही उको लिख देते हैं, तो यह हमारा एप्रॉक्स एंसर निकल जाएगा, 531616 और यही क्या होगा, इसका final answer हो जाएगा, इस तरीके साब को इस question को solve करना है, I hope आपको अच्छे से समझ में आगया होगा, मैंने divide, multiply, सभी आप यहां पर स्टार्टिंग से समझा दिया है, अब इसमें अगर कुछ भी डाउट हो, तो आप उसे comment box में फूज सकते हो, billing up next video में जहांपर जमारा अगला question है, उसे ही मैं आपको simple method में समझा दूँगा, thank you for watching